बिहार में बैंक लूट की घटना थम नहीं रही है। बिहार पुलिस मुख्यालय के आदेश के बाद भी पुलिस चौकसी नहीं होने के कारण अपराधियों के सॉफ्ट टारगेट पर इन दिनों बैंक है। आपको जो तस्वीर अब दिखाने जा रहे हैं, यह तस्वीर समस्तीपुर के सराय रंजन का है, जहाँ आप सीसीटीवी में कैद इन तस्वीरों को देखिए कि कैसे एक बाइक पर सवार तीन अपराधी बंधन बैंक में आते हैं। हर अपराधी के पास हथियार है, चेहरा ढका हुआ है और ये अपराधी एक साथ बैंक में घुसते हैं, जबकि इनका एक और साथी है जो कि बाइक से बाहर खड़ा रहता है। ये सारे अपराधी बैंक में घुसते हैं और बैंक में घुसने के बाद ये डाका डालते हैं। ये मामला बिहार के समस्तीपुर के सरायरंजन का है, जहाँ अपराधियों ने बंधन बैंक में लूट की घटना को अंजाम दिया है। आपको बता दें कि एक तरफ समस्तीपुर के पुलिस अधीक्षक विकास वर्मन अपराधियों पर शिकंजा कसने की बात करते हैं, पर सच्चाई यह है कि अपराधियों पर नकेल कसना तो दूर, ये बैंक की चौकसी तक नहीं करा पाते हैं। आप सीसीटीवी में देखिए कि कैसे अपराधी अपना मुंह ढककर बैंक के भीतर प्रवेश करते हैं। बैंक में खाता खुलवाने के नाम पर सीधे प्रबंधक के कमरे में जाते हैं और वहां बैठे ग्राहकों को हथियार के बल पर कब्जे में ले लेते हैं और उसके बाद अपराधियों का तांडव शुरू होता है। ये सारे अपराधी एक-एक करके बैंक में घुसते हैं और पिस्तौल के बल पर बैंक लूट लेते हैं। हम यूं ही नहीं कह रहे हैं, इसका जीता जागता सबूत है आज की ये घटना। बंधन बैंक में दिन दहाड़े लूट की घटना को अंजाम दिया गया। लूट की यह घटना सीसीटीवी में कैद हो गई है। बताया जा रहा है कि बंधन बैंक में तीन बाइक पर सवार पांच अपराधी आए, पिस्टल दिखाया और चौंतीस हजार रुपए कैश लूट लिए। साथ ही वहां ग्राहकों से दो मोबाइल फोन भी लूट लिए और लूटने के बाद ये सारे अपराधी फरार हो गए। सरायरंजन बाजार में दिन दहाड़े बैंक लूट की इस घटना से पुलिस पर बड़ा सवाल खड़ा होता है।
हालांकि सरायरंजन थाना प्रभारी ने बताया कि इस बैंक की सुरक्षा पहले से दुरुस्त नहीं थी, जिसके कारण अपराधियों ने घटना को अंजाम दिया है। लेकिन सवाल है कि बैंकों की गश्ती करने का निर्देश पुलिस मुख्यालय ने दिया है। आप सुनिए, जिस समय यह बैंक लूट की घटना हुई उस समय मौजूद एक ग्राहक क्या कहती है। इस घटना ने एक बार फिर पुलिसिया चौकसी की पोल खोल दी है। समस्तीपुर से खुलासा के लिए मनटून राय की ये खास रिपोर्ट।
Audio Jungle.